नमस्कार जीवन हैं तो संघर्षे संघर्षे तो समस्याएं भी हैं और समस्याएं तो समाधान भी है आपकी समस्याओं का समाधान करने के लिए लेकर हाजी रहाएं कारिकरम वास्तु जोतिश सागर और समस्याओं का समाधान करेंगे विश्विख्यात, वास्तु एवं जोतिश विशशग्य संजय जैंजी सर आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वाधत है करकरम शुरू करने से पहले हम आपको याद दिला दें कि आपके ट्वी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं सर संजय जैंजी के नंबर्स आप इन पर कॉंटक्ट करके अपनी समस्याओं से निजाद पा सकते हैं अगर आपके पास समय नहीं है तो इनसे फोन पर ही उपाय प्राप्त कर सकते हैं आप चाहें तो लॉगिन कर सकते हैं इनके वेबसाइट पर या इन्हें मेल कर सकते हैं आपके वास्तु से समन्दित अगर कोई समस्यार या जोतिश से कुछ भी बिना तोड़ खोड़ के आपको समधान मिलेगा आपके द्वारा भेज़ों मेल से ले लेते हैं और जानते हैं को इनके क्या हो सकते हैं सही और सलसा उपाए सर हमारे पास जो पहला मिला है वो है सौरव श्रिवास्तव जी का है और इन्होंने जो अपनी जंग दिती भेजी है वो है पांच जैन्वरी उनिस सो असी जंग का समय है सुबह के ग्यारा वजे और ये कानपुर से मेल करते हैं इनका क्वेशन है सर कि मकान का योग कब तक होगा और इनका ये भी कहना है कि आपने इनके घर का जो नया घर बनाना चाहरें वो कब तक बनेगा स्वरब जी जैसे कि अपने मकान के योग के बारे में पूछा है अपका 34 साल में मकान का योग है और अच्छा मकान बनेगा इसके लिए आपको थोड़ा सा प्रियाशिय करना पड़ेगा कि भगवान शीव का कोई जल आप हमेशा दें और कोशिश करने कि महीने में कम से कम से क कम आठ दिन जरूर दे अभी अपने हिजाब से आप आगे पीछे कर सकते हैं कि किस दिन आपको देना नहीं है नहीं दे सकते हैं बागी आठ दिन कम से कम आप भगवान शीव को जल चड़ाएं इतना करने के बाद आपको अच्छा मकान और जहां पर भी आप चाहेंगे जि कि शिवलिंग पर जल चाहें तो क्या जल चाहने से इंके मकान का योग बन सकता है क्या हर कोई ऐसा करे तो उसे लाप मिलेगा सौरभ जी की कुंडली में कुछ इस तरी की पोजिशन बनी हुई है कि केवल हम उनी को कहेंगे कि शिवलिंग पर जल चड़ाएं तो उनको कि सबके मकान बन के त्यार होगा है यह चीज है कुंडली के हिसाबत है जाता हो कब बनेगा बनेगा चड़ाएंगे जल अभी और बनेगा यह 34 साल में अगला मेल ले लेते हैं अगला मेल जो हमारे पास आया है वो अभिनव शास्त्री जी के हाय से आया है सर इन्होंने जो अप्रेल उनिसो पैसाथ और जंग का समय है दो भर के दो बजे फरिदावाद से मेल करते हैं सर इंगा जो क्वेशन है वो है घर में कलेश रहता है क्या उपाय की जाए सर इन्होंने पता है निसो पैसाथ ठीके मैं देख रहा हूं अभिने शास्ती जी आपके हैं जो घर मे करेश करता है इसके ऐख को चंद्रमा आपका ठोड़ा सा भीक है उसके लिए आपको अपनी माता जी की आश्रीवाद की जतर होते हैं उनको को करना 是कों कभी भी हफदे में एक वर या महिने में एक बाद खीर बना करें खिला दें या कोई भी चीज जो दूत की बनी हुई ह आपको माताजी की सेवा करनी है इससे आपका जैसे ही ठोड़ी सी शेवा करेंगे अपने आप रास्ते निकलने सो जाएंगे और आपका यह घर में जो कलेश जाता है यह जी होना है जी बिल्कुल तो अभिनवी शास्त्री जी देखा आपने की क्या करने आपको दूद से जो पकवान है जो सर ने आपको कहा है उसका उपयोग कीजिए और जो भीदी बताई गई है उसका पालंग कीजिए समस्या जरूर दूर हो जाएगी सर अगला मेल ने लेते हैं अगला मेल जो है सरीका जैन जी के आहां से आया है इन्होंने जो अपना जो डेट ऑफ बर्थ है वो है 8 ऑगस्ट 1985 और इनकी जो जन्व का जो समय है वो चार बच कर 30 मिनट सुवह का समय है मुरादाबाद से मेल करती है यह कहती है ससुराल में नहीं बनती क्या करो जैसे कि आपने बताया है कि ससुराल में नहीं बनती है आप भगवान चंद प्रभू की अराधना कीजि ठोड़ा सा ही यह समस्जिये कि जिस भी परिवार में आप आई हैं जैसे तो इसके अंदर कुछ ना कुछ आपको उनके अनुसार अडुशार अड़्ेक्ट होना पढ़ेगा परिवार अड़्ेस्ट नहीं हो सकता परिवार घर के अंदर आठ आदमिये अट अधी जो उपाएं बताएं उसमें आपने कहा कि तीजारा जाएं और चंद्रभु भगवान के दर्शन करें, तो इनहीं की जो समस्या सस्रॉल में बनती और आप चंद्रभु दूर करेंगे, तो इन दोने के बीच किया आसा हमाज जा सेगे। इनका चंद्रमा वीक है और चंद्रमा मन का कारत है बहुत चल्दी जल्दी बातों पे इनको गुश्वा आजाता होगा अब कभी भी कोई भी रखती है अब अपनी कुनली भेजेगा तो वो खुद यह नहीं कहेगा कि मेरे को मेरे अंदर ये कमी है उसे अपनी कमी दिखाई परिवार के आठ हाद्मियों में कोई कमी हो तो उसको कैसे अर्जेस्ट किया जाए ये चंद्रमा का काम है चंद्रमा चुकी वीके उसको मजबूत करने के लिए हमने भवान चंद्रप्रभू की अरादना के लिए बोला है तो बेसिकली यह कि यह अगर इस तरह करें तो दिपक शर्मा जीका है इन्होंने लिखा है कि इनकी जर्मतिती इन्हें नहीं मालूम है और ये क्वेशन पुछते हैं कि मेरे पिता शराफ बहुत पीते हैं तथा काम धंदे पर ध्यार नहीं देते हैं क्या करें दिपक जी जैसे कि आपने लिखा है कि आपकी जर्म पत्री नहीं है और ना आपके पिता की जर्म पत्री है तो कोई बात ने हम लोग लगन से अब आपका एक कुश्चन बढाते हैं और उसको बना करके आपको बढाते हैं कि क्या करना चाहिए दीपक शर्मा जी देखा आपने कि क्या करना है आपको भगवान भोले नात की जिस प्रकार से बंदा करने के लिए आपको बताया गया है वो कीजे आपके पिदा जी शिराफ जरूर छोड़ देंगे अगला मेल देखें सर अगला मेल जो है वो विने पहवा जी के हां से है और इन्होंने जो अपना जन्म का समय बताया है वो है आठ बच कर तिरपन मिनट पर सुबह का समय है और जन्म तितिय है इनकी 22 नौवंबर 1972 है और इस अब मोदिन पर से मिल करते हैं इनका कहना है कि मेरी दुकान में भरकत नहीं है चोरी होने का शत है या करो कहें केवल अपने ग्रहाकों से संबंध बढ़ानें आछी तरीकी से बात करने हैं उन पर नराज नहीं होना है गुस्ता नहीं करना है इन चीजों पर ध्यान देए आपके पास जो आये है, वो कुछ कम है, मेरे हिजाब से, कुछ आये कम है, वो धिरी-जिरे आपके वेवार से आपको सुधार में आ जाएगी, और आपको इसके लिए करना किया शनी बार के दिन और मंगल बार के दिन, दो दिन आपको बंदरों को गुड़ खिलाएं, कोहीं जहां भी इस एरिये में बंदर रहते हूं, उस एरिये में जाकर के आप बंदरों को गुड़ दालें, इतना करने से ही परिवर्चना जाएगा, और आपका जो यह सोचना है, ठीक जाएगा, आयर जरूर बढ़ेगी.